तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल FineTech BRK में। दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि मेरा रीसेलिंग मॉडल क्या है, मैं किस तरीके से रीसेलिंग करता हूं। आज आप सभी के साथ मैं इस मेरी जो रीसेलिंग की सीक्रेट ट्रिक होती है, मैं जिस तरीके से रीसेलिंग करता हूं वो आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं कैसे रीसेलिंग करता हूं और कैसे दिन में मेरे काफी अच्छे खासे ऑर्डर आते हैं, तो किस तरीके से रहते हैं और वो ऑर्डर भी मैं खुद नहीं लगाता हूँ, ठीक है। आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ, उसमें से अगर पचास साठ ऑर्डर आते हैं तो उसमें से मुश्किल से पाँच सात ऑर्डर मैं लगाता हूँ, बाकी सारे मेरे जितने भी कस्टमर खुद आते हैं वो खुद ही ऑर्डर लगाते हैं। तो ये कैसे पॉसिबल होता है, ठीक है, इसके बारे में पूरा इस वीडियो में होने वाली बात। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको भी समझ में आए कि मैं किस तरीके से रीसेलिंग करता हूं और मेरा पूरा मॉडल किस तरीके से काम करता है, मैं कौन कौन से प्लेटफॉर्म पे काम करता हूं, सारी चीजें इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि मेरा रीसेलिंग मॉडल क्या है। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को बता दूं, जिस तरीके से मैं एक एग्जांपल से बता देता हूं, क्योंकि मेरा इंडिया टॉप फैशन नाम से आपको पता है, एक मैंने आपको बिजनेस के लिए बनाया था, ठीक है, इंडिया टॉप फैशन। तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया टॉप फैशन की तरह ही मेरा एक और, ठीक है, बिजनेस सेटअप किया हुआ है। तो उस बिजनेस को किस तरीके से मैं हैंडल करता हूं उसके बारे में बताता हूं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, एक लोगो बनाया, ठीक है, अपने बिजनेस का एक अच्छा सा लोगो बनाया जो कि अट्रैक्ट करे लोगों को, ठीक है, एक बार लोगों के दिमाग में सेट हो जाए वो लोगो। और मेरे जो बिजनेस का मैंने नाम रखा, जैसे इंडिया टॉप फैशन रखा था, तो ये भी काफी सारे लोगों के, ठीक है, एक बार जिन लोगों ने भी पढ़ा उन लोगों के दिमाग में आ गया कि इंडिया टॉप फैशन, एक सिंपल सा शब्द रखा था मैंने। इसी तरीके से मेरे उस बिजनेस का भी नाम है, ठीक है, जो कि मैं आप सभी के साथ नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम आपको पता होगा। मैं आपको बता दूं प्रॉब्लम क्या आती है, मैं आपको ये क्यों नहीं बता रहा हूं, इसके पीछे मैं एक छोटा सा आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो क्योंकि दोस्तों आपको पता है, आप आप जैसे बहुत सारे कस्टमर, ठीक है, रीसेलर मेरे इस चैनल के साथ कनेक्ट है। अगर मैं बताऊंगा तो वो लोग क्या करेंगे, मेरे उस चैनल पे जाएंगे और अपनी जो लिंक होती है Glowroad की, वो लिंक मेरे उस वीडियो के कमेंट में और मेरे जितने भी Instagram, फेसबुक पर हो गया, ट्विटर पर हो गया, जितने भी मेरे अकाउंट है उन सभी पे वो नीचे जो कमेंट का सेक्शन होता है उसमें वो लिंक पेस्ट करेंगे, ठीक है, और लोगों को कहेंगे कि ये Glowroad के प्रोडक्ट है, इससे सस्ते हमारे इसमें पे मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से उसकी मैं जो भी है मेरा वो सेटअप वो मैं आप सभी के साथ शेयर नहीं कर सकता, ठीक है। यही रीजन है कि लोग वहां पे जाएंगे या फिर वो लोग जाके फालतू में वहां पे ऑर्डर प्लेस करेंगे, ठीक है, यानी कि मेरा सीओडी का ऑप्शन हटाने की कोशिश पूरी पूरी करेंगे। ये मेरे साथ ऑलरेडी पहले से हो चुका है, इसलिए मैं आप सभी के साथ शेयर नहीं कर रहा हूँ। अब मैं बताऊँ कि मैंने क्या किया, ठीक है। सबसे पहले नाम रखा यूनिक, लोगो रखा, उसके बाद मैंने क्या किया, Instagram पे एक अकाउंट बनाया, ठीक है, उसी नाम से, उसी लोग वही लोगो लगाया, ठीक है। फेसबुक पर पेज भी बनाया, फेसबुक ग्रुप भी बनाया, सारी चीजें वहां पर भी सेटअप की। उसके बाद क्या किया, यूट्यूब पर भी एक चैनल उसी नाम से बना दिया। सारी जगह पे जितने भी मैंने प्लेटफॉर्म यूज किए, टिकटॉक पर भी मेरा था लेकिन टिकटॉक हट चुका है, तो वहां से भी मुझे ऑर्डर मिल जाते थे, ठीक है। टिकटॉक अभी फिलहाल प्रेजेंट टाइम में नहीं है तो वहां से हट गया, तो अभी रोपोसो पे मैंने अपना वो सारा है टिकटॉक का रोपोसो पे ट्रांसफर कर दिया, ठीक है, तो वहां पर हो गया, ठीक है। तो अब बात करता हूँ कि धीरे धीरे, ठीक है, इस तरीके से मैंने सारी चीजों पर एक ही नेम, एक ही लोगो रखा, ठीक है, कभी भी उस चीज को चेंज नहीं किया। सभी के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाली हुई है, ठीक है। लिंक क्या है मैं बता दूं, Glowroad की जो स्टोर की लिंक होती है वो लिंक मैंने सभी के डिस्क्रिप्शन में डाल दी और दस परसेंट का मेरा मार्जिन हर प्रोडक्ट के पीछे रहता है। तो अब जैसे ही मैंने वहां पे लिंक डाल दी सभी के नीचे और वहां पे लिख दिया इंडिया का अपना जो भी कुछ है।
सारी चीज़ें वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिख दी। उसके बाद अब मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से ये सारा सिस्टम काम करता है। अकाउंट तो मैंने बना दिया, अब मैं क्या करता हूँ, डेली वहाँ पर पोस्ट डालता हूँ। यूट्यूब में क्या करता हूँ, एक वीडियो सुबह एक वीडियो शाम को, ठीक है, दो वीडियोस यूट्यूब पर आते हैं। उसके बाद क्या करता हूँ, दो पोस्ट मैं डालता हूँ Instagram अकाउंट पर, दो पोस्ट डालता हूँ फेसबुक पेज पर और दो फेसबुक ग्रुप पे, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती है। और जो रोपोसो है उस पर भी मेरी दो वीडियोस आती है, ठीक है। तो वीडियोस किस टाइप की होती है मैं बता दूं, जो वीडियोस मैं यूट्यूब के लिए क्रिएट करता हूं वही वीडियोस मैं Instagram पर भी डालता हूं, फेसबुक पेज में भी डालता हूं, फेसबुक ग्रुप में, जहां कहीं पर भी होता है पॉसिबल वहां वहां सब जितने भी जिस जगह पे मेरे प्लेटफॉर्म है वहां पर मैं वो वीडियोस पोस्ट कर देता हूँ। अब उसके बाद रोपोसो पर भी वही वीडियोस पोस्ट करता हूँ। तो मतलब वीडियोज़ की मेहनत एक ही लगी, लेकिन वीडियो सारे प्लेटफॉर्म पर हो गई, ठीक है। तो वहाँ पर डाल दिया वीडियोज़। अब वीडियोज़ के बाद में वो वीडियोज़ लोग देखते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि नहीं देखते। धीरे धीरे हम अच्छे टैग डालेंगे। टैग के लिए मैं आपको बता दूं, एक वेबसाइट है रैपिड टैग डॉट कॉम है या फिर कुछ इस टाइप की ऐप वेबसाइट है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से डिस्क्रिप्शन में जाके वो वेबसाइट देख लेना, ठीक है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, वहां से आप टैग लीजिए, ठीक है, अच्छे से। यूट्यूब वीडियोस के लिए बेस्ट टैग है, मैं इसके ऊपर पूरा वीडियो बना लूंगा प्रॉपर कि किस तरीके से टैग डालते हैं, तो इसके ऊपर आपको वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि मैं टैग डालता हूं तो वहां से मेरे वीडियोस पे व्यूज आते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आते। शुरुआत मैंने की थी आप आज से तकरीबन छः महीने पहले, ठीक है, इन सारी चीज़ों की, तो वहाँ से मुझे ये सारा चीज़ें जनरेट होना लगा धीरे धीरे। आज तक अभी तक मैं आपको बताऊँ तो मेरे अच्छे खासे उस चैनल पर सब्सक्राइबर हो गए और अच्छे खासे व्यूज आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि एक टारगेट ऑडियंस को मैंने किया, ठीक है। वुमेन कैटेगरी को ज़्यादातर मैंने फोकस किया, ठीक है, वहाँ पे लीड भी ज़्यादातर उन्हीं की जनरेट की और वहाँ से ज़्यादातर मैंने वुमेन कैटेगरी को फोकस किया। साड़ी हो गई, कुर्ती हो गई, इस टाइप के प्रोडक्ट है वहाँ पे सारे डाले, ठीक है। इसके अलावा मैं एक और सीक्रेट बताने वाला हूँ, ठीक है, इसके बाद Instagram से किस तरीके से Reselling करते हैं उसके बारे में, तो वो भी वो भी वीडियो आने वाला है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारी जितनी भी वीडियोस आएगी वो सारी आप देख सको। अब आपको बता दूं, जैसे ही मैं वीडियो सभी प्लेटफॉर्म पर डालता हूं तो वहां से मुझे क्या होता है कि मुझे ऑर्डर आना शुरू हो जाता है। अब ऑर्डर मैं खुद नहीं लगाता, ये चीज़ मैंने पहले भी बताई। अब मैं आपको बताता हूँ कि ऑर्डर मैं नहीं लगाता तो कौन लगाता है, ठीक है। इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता दूँ, मैं जहाँ पर भी मैंने अपनी वेबसाइट डाल रखी है, ठीक है, मैं आपको बता दूँ वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में रहती है यूट्यूब वीडियोज़ के। उसके अलावा मैं आपको बता दूं, मेरा एक एप्लीकेशन भी उसी नाम से बनाया हुआ है, मैं एप्लीकेशन भी बनाता हूं, इसके बारे में आपको कई बार बताया, लेकिन आपको मैं बता दूं एक ऑफर आप सभी के लिए दस हज़ार जैसे ही मेरे सब्सक्राइबर कंप्लीट होंगे, मैं आप सभी को एप्लीकेशन बनाने का तरीका है वो फ्री में मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर बताने वाला हूँ। सो वो तरीका भी आप देख लेना, ठीक है। दस हज़ार सब्सक्राइबर जैसे ही मेरे चैनल पर कंप्लीट होंगे, स्टोरी टैब भी मुझे मिल जाएगा, तो उसके बाद मैं वो सारी चीज़ें लाने वाला हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे ही वीडियोज़ डाला ऑटोमेटिकली लोग क्या करेंगे, मैं वहाँ पर एक, ठीक है, नीचे वीडियोज़ के नीचे एक लाइन डाल देता हूँ, ठीक है, कि अगर आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट दी हुई है, ठीक है, जो भी मेरा वो है, ठीक है, उस नाम से, तो वो वेबसाइट दी हुई है। लोग क्या करते हैं, जितने भी जिनको भी पसंद आता है तो वो डिस्क्रिप्शन में जाते हैं, उस वेबसाइट पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद जो भी उनको प्रोडक्ट पसंद आता है वो वहां से प्रोडक्ट खरीद लेते हैं। और साथ में एप्लीकेशन का लिंक है, तो बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं, ठीक है, ऐसी बहुत सारी लेडीज है जो कि मेरी उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद क्या होता है कि वो जब भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो उसके बाद मेरी उस वेबसाइट एप्लीकेशन से प्रोडक्ट ऑटोमेटिकली परचेज करते थे, यानी कि रेगुलर कस्टमर बने रहते हैं वो मेरे।
तो इस तरीके से ये सारा बिजनेस मेरा काम करता है। इसके अलावा मैं बता दूं, कई बार हमारे सामने क्या दिक्कत आती है कि कई बार ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाता है, ठीक है। यानी कि जैसे ऑर्डर कौन से कैंसिल होते हैं मैं आपको बता दूं वो भी, ठीक है। जितने भी कस्टमर ऑटोमेटिक ऑर्डर लगाते हैं वो कभी कैंसिल नहीं होते, ठीक है, वो ऑर्डर जाते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम खुद जैसे ऑर्डर ले लेते हैं मैनुअली, कई बार होता है कि कस्टमर बोलता है हमें ऑर्डर नहीं लगाना था, तो वो ऑर्डर हम खुद ले लेते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम वो ऑर्डर खुद लेते हैं तो उसके बाद हम ऑर्डर लगाते हैं, तो उसके बाद क्या करता है जो भी कंपनी होती है, meesho, Shop101, Glowroad, ठीक है, इन कंपनी में जैसे ही ऑर्डर लगाते हैं तो वो ऑर्डर क्या होता है कि उनके पास जाता है, ठीक है, कंपनी के पास। कंपनी उनको तुरंत कस्टमर को मैसेज कॉल करती है, ठीक है, कि ऑर्डर कंफर्म करने के लिए एक दबाएं और ऑर्डर कैंसिल करने के लिए दो दबाएं। तो कस्टमर को पता नहीं होता है कि क्या दबाना है, तो वो वहाँ पर कई बार दो दबा देते हैं, उसकी वजह से वो ऑर्डर कैंसिल हो जाता है। तो फिर हम कस्टमर को वापस उसी कस्टमर को कॉल करते हैं, ठीक है, जिस कस्टमर का ऑर्डर होता है हमारे पास, उस कस्टमर ऐसे ज़्यादा ऑर्डर नहीं होते, दिन में सात आठ ऑर्डर ही ऐसे होते हैं जो कैंसिल होने के चांसेस रहते हैं कई बार, ठीक है, ज़्यादातर यही हुआ है। और उनको हम कॉल करते हैं, ठीक है। कॉल करने के बाद बोलते हैं कि कंपनी का आपके पास कॉल आएगा, उसमें आपको एक दबाना है, तो वो समझ जाते हैं कि ठीक है एक दबाना है। तुरंत हम उनका ऑर्डर लगाते हैं और तुरंत उनके पास कॉल जाता है कंपनी की तरफ से, तो कंपनी बोलती है कि एक दबा ऑर्डर रखने के लिए, तो वो एक दबाते हैं, ऑर्डर सक्सेसफुल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद ऑर्डर डिस्पैच हो जाता है और डिलीवरी के लिए निकल जाता है। तो ये सारा प्रोसेस रहता है। और कई बार पेमेंट का हमारा इशूज रहता है, तो वो तो अलग चीज़ है क्योंकि हमारा वो अलग मैटर है। और कई बार ऑर्डर रिटर्न का भी हम क्या करते हैं कि हमारा एक प्रोसेस बनाया हुआ है, ठीक है। एक मैंने अपनी जीमेल अकाउंट बना दिया है, ठीक है, उसी बिजनेस के नाम से, तो वो बिजनेस का जीमेल अकाउंट भी हमने वहाँ पे डाल रखा है। और उसके अलावा हमने पूरा प्रोसेस भी बता रखा है कि आप अगर रिटर्न करना चाहते हो प्रोडक्ट तो वो किस तरीके से करोगे, क्योंकि रिटर्न की भी हमें फैसिलिटी देनी पड़ती है कस्टमर को, नहीं तो अमेजॉन, फ्लिपकार्ट बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनसे भी वो तो लगा सकते हैं, सीधी सी बात है। तो रिटर्न की भी फैसिलिटी हमने प्रोवाइड करवाई, ठीक है। तो कई बार कस्टमर होता है कि हमें रिटर्न करना, तो हम कस्टमर को बोल देते हैं जो भी आपके पास ऑर्डर आया है उस ऑर्डर के ऊपर एक ऑर्डर आईडी होगी, वो हमें सेंड कर दीजिए, या फिर वहाँ से फोटो खींच के हमारी ईमेल आईडी पे सेंड कर दीजिए। तो वो हमारे ईमेल पे सेंड करते हैं हमें वो मैसेज, और उसके बाद हम क्या करते हैं कि वो तुरंत ऑर्डर का जो नंबर होता है वो और मिला के उसका नाम वगैरह मिला के उस ऑर्डर को कैंसिल पे डाल देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद ऑर्डर कैंसिल होता है, उनके पास कस्टमर जाता है, वो प्रोडक्ट उनके पास से ले लेता है। हम पहले उनका विश्वास लेते हैं, ठीक है, विश्वास जीतते हैं, ठीक है, कि आपका ऑर्डर आप उनको दे दीजिए, आपका पेमेंट हम दे देंगे। तो जैसे ही वो ऑर्डर उनके पास जाता है तो उसके बाद सात दिन के बाद जैसे ही वो कंपनी के पास जाते हैं, कंपनी वेरीफाई करती है और हमारे पास पेमेंट है वो भेज देती है। कई बार हम इस चीज़ में क्या करते हैं मैं आपको बता दूँ, ठीक है। कई बार बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पेमेंट वापस कस्टमर को कैसे हम देंगे, तो इसमें एक चीज़ होती है, देखो कस्टमर को हम पेमेंट कई बार पहले भी सेंड कर लेते हैं, जैसे ही प्रोडक्ट वहां से उठाता है और वो चला जाता है, सात दिन के बाद जैसे ही सात दिन होते हैं हम कस्टमर को पेमेंट दे देते हैं, हमारी तरफ से देते हैं, ठीक है। हमें पता है कि हमारा जो Glowroad में अगर कैंसिल हुआ है तो Glowroad का हमारा पेमेंट आएगा हमारे पास, ठीक है। तो हम कस्टमर को पहले ही दे देते हैं, अगर कस्टमर ज़्यादा ही करता है तो, नहीं तो फिर कस्टमर को चौदह दिन का वेट हम करवाते हैं, ठीक है। चौदह दिन के बाद हम जो भी पेमेंट हमारा Glowroad की तरफ से हमें मिलता है वो हम वापस कस्टमर को दे देते हैं। तो ये छोटा सा एक प्रोसेस था जो कि बहुत ही, अगर आप बहुत ही छोटे से अगर दिमाग से भी आप मतलब सोच लोगे तो भी आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। बहुत एक नॉर्मल सा सिस्टम होता है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पूरी अच्छे से समझ में नहीं है तो मैं आपको कहूँगा वापस से देखिए, पूरा बिजनेस आपके दिमाग में सेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप भी इसी तरीके से करोगे। बट एक चीज़ मैं बता दूं, मेहनत ज़रूर लगेगी। शुरुआत के छः महीने आपको बहुत ही हार्ड वर्क करना पड़ेगा, उसके बाद आपके पास बहुत सारे ऑर्डर आएंगे तो आप इस तरीके से उन ऑर्डर को मैनेज कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है, कोई इतना हार्ड तरीका नहीं है। मैंने खुद ने यूज़ किया है, मैंने प्रॉपरली जब शुरू किया तो मेरे सामने कठिनाइयाँ क्या आने लगी, ठीक है। सबसे पहले रिफंड एंड जो भी रिफंड की, ठीक है, जो भी पेमेंट होता था कस्टमर का ऑर्डर कैंसिल करने की उनकी दिक्कत थी, तो मैंने एक उनको ईमेल सपोर्ट दे दिया, मेरी तरफ से दे दिया, ठीक है, कि यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद कई बार कस्टमर को कुछ रेटिंग वगैरह भी प्रोडक्ट की देनी कि आपका प्रोडक्ट तो काफ़ी अच्छा है, तो मैं उनके रेटिंग भी मैं दिलवा देता था, ठीक है। तो ये सारी कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम आती थी जिन्हें हम आराम से सॉल्व कर सकते थे। तो इस तरीके से आप भी अपना बिजनेस पूरा सेटअप कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीका है। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। मैंने अपना जो Reselling का मेरा तरीका था वो मैंने आप सभी के साथ शेयर किया। बाकी प्रैक्टिकल मैं आपको बता दूं, कभी मैंने कहीं पर भी पोस्ट नहीं डाली, ठीक है। प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है कि मैं फेसबुक मार्केट प्लेस को यूज़ करता हूँ, नहीं करता, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं करता, बहुत ही कम करता हूँ फेसबुक मार्केट प्लेस को यूज़। सात दिन में कई बार अगर देखोगे तो एक दो पोस्ट मैं डालता हूँ, इससे ज़्यादा मैं मार्केट प्लेस पे पोस्ट नहीं डालता हूँ। तो ये तरीका रहेगा Reselling का, आप अगर चाहो तो कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीका है। तो बस वीडियो कैसी लगी, अगर आप इसी तरीके से और Reselling की वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, घंटी के बटन को प्रेस कर दो और मुझे Instagram पे फॉलो करके अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए। Instagram का यूजर नेम मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके कोई भी अपना जो भी दिक्कत आ रही है वो मुझे वहाँ पे बता सकते हो मैसेज के थ्रू, मैं आपका रिप्लाई जरूर वापस करूंगा। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।